नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं TATA MOTORS के बारे में। TATA MOTORS की तरफ से दो बड़ी अपडेट निकल कर आई है, जो कि आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं, जिसका इम्पैक्ट आपको कल मार्केट के ऊपर भी देखने को मिल सकता है। और जैसा कि आपको पता है, कल बजट भी आने वाला है, तो यहाँ पर कल का दिन मार्केट के लिए बहुत ज़्यादा खास हो सकता है। और उसी के साथ TATA MOTORS में जो ये दो बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है, इसका इम्पैक्ट भी आपको शेयर्स के ऊपर देखने को मिल सकता है। तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी अच्छे से मिल सके और इन्हीं दो बड़ी अपडेट के साथ आप अपने डिसीजन को ले सकें कि आपको यहाँ पर TATA MOTORS के अंदर फ्रेश एंट्री बनानी चाहिए या फिर अगर आपने TATA MOTORS को बाय कर रखा है तो यहाँ पर प्रॉफिट बुक करके बाहर हो जाना चाहिए या फिर कुछ और समय के लिए होल्ड करना चाहिए। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि शेयर मार्केट से जुड़ी सारी अपडेट आपको हमारे इस चैनल से टाइम टू टाइम मिलती रहे। सबसे पहले बात कर लेते हैं TATA MOTORS के फ्राइडे के ट्रेड के बारे में। फ्राइडे के दिन TATA MOTORS 262.35 पर बंद हुआ और इसमें लगभग 1.67% की यहाँ पर गिरावट देखी गई। और अगर मैं रुपए में बात करूँ तो लगभग साढ़े चार रुपये की गिरावट आपको फ्राइडे के दिन TATA MOTORS में देखने को मिली। लेकिन TATA MOTORS की हाई की बात करें तो TATA MOTORS ने फ्राइडे के दिन 278.80 का हाई बनाया था, जो कि काफ़ी अच्छा माना जा रहा है। यानी कि ये अपने वापस अपवर्ड की तरफ चलना स्टार्ट कर दिया है। और जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया है, TATA MOTORS वापस बाउंस बैक करेगा और वापस आपको 300 के ऊपर देखता हुआ दिखाई देगा। और यहाँ पर जो ये दो बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है, इससे तो अब यहाँ पर स्थिति क्लियर हो गई है कि TATA MOTORS आने वाले दो सप्ताह के अंदर आपको वापस 300 प्लस दिखा हुआ दे सकता है। TATA MOTORS की इतनी ज़्यादा गिरावट के पीछे का भी जो कारण है वो मार्केट पर जो इम्पैक्ट पड़ रहा है, यानी कि सेंसेक्स में फ्राइडे के दिन साढ़े पाँच सौ पॉइंट की गिरावट के कारण यहाँ पर उसका इम्पैक्ट सारे शेयर्स पर देखने को मिल रहा है और उसी कारण आपको यहाँ पर TATA MOTORS के शेयर्स में भी थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन इसी के साथ मैं अगर बात करूँ TATA MOTORS के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के बारे में, जिसको हमने हमारे लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था, तो TATA MOTORS ने यहाँ पर जो अपने क्वार्टर थर्ड के रिजल्ट निकाले हैं, अगर उसके ईयर टू ईयर परसेंटेज की बात करूँ तो लगभग 67% का यहाँ प्रॉपर प्रॉफिट TATA MOTORS ने दर्ज किया है, जो कि काफ़ी एक अच्छा प्रॉफिट माना जा रहा है। अगर यहाँ पर मैं फिगर में बात करूँ तो TATA MOTORS ने अपने दिसंबर क्वार्टर में 2906 करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमाया है। और अगर मैं लास्ट ईयर की बात करूँ तो यही प्रॉफिट 1738 करोड़ का था। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको प्रॉफिट देखने को मिल रहा है TATA MOTORS की तरफ से। और यहाँ पर जो TATA MOTORS की सेल है उसमें भी इंक्रीमेंट आपको देखने को मिल रहा है, काफ़ी अच्छी यहाँ पर हो गई है। कोविड सिचुएशन में थोड़ी सा यहाँ पर इम्पेक्ट पड़ा था, लेकिन उस टाइम पे सभी शेयर्स के ऊपर आपको थोड़ा बहुत फ़र्क देखने को मिला था। और उसी के साथ जैसा कि आपको पता है, इंडिया के अंदर टेस्ला ने भी कदम रख दिया है और टेस्ला अपनी तीन गाड़ियाँ, तीन मेन वेरिएंट यहाँ पर लॉन्च करने वाली है इंडिया के अंदर। और टेस्ला अपनी गाड़ी जो लॉन्च करेगी वो तीनों गाड़ियाँ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, इसलिए यहाँ पर TATA MOTORS का भी जो अगला टारगेट है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को यहाँ पर बढ़ावा देने का है। तो TATA MOTORS ने भी जो नेक्स्ट प्लानिंग है, जो अब TATA MOTORS की अपकमिंग गाड़ियाँ हैं, आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स देखने को मिलेगी और काफ़ी अच्छी यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स देखने को मिल सकती है। इसी के साथ टाटा ने अपना नया variant Tata Tiago limited edition variant launch कर दिया है इंडिया के अंदर, जिसकी प्राइस 5.79 लाख रुपीस रखी गई है। जी हाँ दोस्तों, ये TATA MOTORS का सबसे ज़्यादा बिकने वाला वेरिएंट है टाटा टियागो, और इसका एक लिमिटेड एडिशन और यहाँ पर निकाल दिया है TATA MOTORS ने, इंडिया के अंदर लॉन्च कर दिया है, जिसका यहाँ पर काफ़ी अच्छा पॉजिटिव रिस्पॉन्स देखने को भी मिल रहा है। और आने वाले टाइम में टाटा टियागो की डिमांड अगर इंक्रीज़ होती है तो आपको उसका इम्पैक्ट TATA MOTORS के शेयर्स पर भी देखने को मिलेगा, क्योंकि जितना ज़्यादा यहाँ पर कंपनी की ग्रोथ होगी, जितना ज़्यादा कंपनी की सेल होगी, रेवेन्यू बढ़ेगा, उतना ही ज़्यादा आपको यहाँ पर प्रॉफिट में भी परसेंटेज देखने को हाई मिल सकता है। इसी के साथ टाटा मोटर ने जो अपनी last year Tata Nexon EV यहाँ पर निकाली थी, उसको एक साल यहाँ पर कंप्लीट हो गया है और कंपनी ने बताया है कि इस अवधि में लगभग 3000 इकाइयाँ बेची गई है, यानी कि 3000 यूनिट्स टाटा नेक्सॉन की यहाँ पर बेची गई है पिछले एक साल के अंदर। और टाटा नेक्सॉन ईवी को 2020 जनवरी में लॉन्च किया था और यह एक साल के अंदर अंदर 64% की बाज़ार में हिस्सेदारी इसने बना ली है। लॉन्च के समय इस कार की कीमत 13.99 लाख रुपीस थी, जो कि अब एक शोरूम प्राइस अगर बात करें तो 15.99 लाख रुपीस है, लेकिन फिर भी इसमें काफ़ी ज़्यादा डिमांड देखी गई है। और अगर मैं इसके और यहाँ पर इफ़ेक्टिव फीचर्स की बात करूँ तो वो है इसका सिंगल चार्ज। जी हाँ दोस्तों, टाटा नेक्सॉन सिंगल चार्ज में आपको 312 किलोमीटर की रनिंग यहाँ पर देती है, जो कि इसका एक प्लस पॉइंट निकल कर आती है। और जैसा कि यहाँ पर TATA MOTORS ने अपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अंदर टाटा नेक्सॉन लॉन्च करी है, जिसको यहाँ पर इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। और उसी के साथ आपको पता है कि टेस्ला भी जब इंडिया में आने वाला है तो TATA MOTORS भी अपने नए नए वेरिएंट को यहाँ पर लाने वाला है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अंदर, क्योंकि टेस्ला को अगर कोई टक्कर दे सकता है इंडिया में तो TATA MOTORS ही दे सकता है और इसके कारण आपको TATA MOTORS में भी अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल सकती है आने वाले टाइम में। जो शेयर्स अभी 260 पर यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, वो आपको आने वाले टाइम में 700 800 तक भी जाता हुआ दिखाई दे सकता है, लेकिन आपको यहाँ पर लॉन्ग टर्म का माइंडसेट करके चलना होगा। और अगर मैं टाटा नेक्सन की बात करूँ तो टाटा नेक्सॉन में इलेक्ट्रिक में 13.2 किलोवाट की लिथियम आयन बैटरी दी गई है, जिसके साथ आठ साल की स्टैंडर्ड वारंटी भी मिलती है। जी हाँ दोस्तों, और अगर इसी के साथ इस इलेक्ट्रिक मोटर की परफॉर्मेंस रेटिंग 129 पीएस और 245 एनएम है। इसी के साथ जो इसमें एक एडिशनल फीचर्स है, वो है इसका फास्ट चार्जिंग सपोर्ट। ये 60 मिनट में ज़ीरो टू एटी परसेंट यहाँ पर बैटरी को चार्ज कर देती है, जिसके कारण यहाँ पर टाटा नेक्सॉन एक अलग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स निकल कर आती है बाकी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स से, जो कि यहाँ पर फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट है, जो कि इसका एक बहुत ज़्यादा प्लस पॉइंट निकल कर आता है। और इसी के साथ आपको पता है कि अभी कोविड के टाइम पर जो कोविड वैक्सीन यहाँ पर लॉन्च हुई है, तो उसके लिए भी यहाँ पर जो नई गाड़ियों की यहाँ पर रिक्वायरमेंट थी, यानी कि रेफ्रिजरेटर वाली गाड़ियाँ, तो वो भी टाटा ने यहाँ पर उसके सिचुएशन के अकॉर्डिंग, यानी कि उस वैक्सीन को ट्रांसपोर्टेशन के लिए यहाँ पर नई नई गाड़ियाँ भी इन्वेंट करी है। और यहाँ पर कस्टमर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पर टाटा अपनी गाड़ियों को लॉन्च कर रही है, जो कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्लस पॉइंट निकल कर आ रहा है। और TATA MOTORS इन्हीं सब प्लस पॉइंट के साथ यहाँ पर आगे बढ़ रही है और आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पर TATA MOTORS की ग्रोथ देखने को मिल सकती है। तो यदि आपने TATA MOTORS के शेयर्स को बाय कर रखा है तो आपको उसे सेल बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर मन बनाकर बैठे हैं तो TATA MOTORS का शेयर्स काफ़ी अच्छा आपको रिटर्न देने को यहाँ पर मिल सकता है। तो आपको TATA MOTORS का शेयर्स अगर आपने ख़रीद रखा है या फिर आप ख़रीदने का मन बना रहे हैं तो आपके लिए ये एंट्री लेवल भी बिल्कुल सही है। आप यहाँ पर फ्रेश एंट्री बना सकते हैं, लेकिन आपको टारगेट लॉन्ग टर्म का ही रखना है। लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिल सकता है। लेकिन उसी के साथ जैसा हमने हर बार की तरह आपको कहा है कि कोई भी फाइनल डिसीजन लेने के पहले आपको अपने एक बार फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट कर लेना है, उनकी रिसर्च, उनकी ओपिनियन ले लेनी है, उसी के बाद में कोई फाइनल डिसीजन लेना है किसी भी शेयर्स को ख़रीदने और बेचने के पहले। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।